नमस्कार। आपने अमेरिका में हाउडी मोदी का नज़ारा तो देखा होगा और भारत में नमस्ते ट्रम्प के नज़ारे से भी वाकिफ होंगे। इस समय इन दोनों ही कार्यक्रम का जिक्र करने के पीछे का हमारा मकसद सिर्फ एक तस्वीर है जो इस समय जमकर वायरल हो रही है, या फिर यूं कहें कि सोशल मीडिया पर जमकर सुर्खियां बटोर रही हैं। अच्छा, जरा सोचिए, किसी दूसरे देश का राष्ट्रपति किसी दूसरे देश में जाकर फुटपाथ पर खाना खाए तो आप क्या सोचेंगे? अब आप यही सोच रहे होंगे कि हम ये कैसी बकवास कर रहे हैं, लेकिन ये बकवास नहीं है बल्कि सौ प्रतिशत सही है। किसी भी देश का राष्ट्रपति देखिए जब दूसरे देश में जाता है तो उसकी स्वागत कैसे होती है, इस बात से आप अच्छी तरह से वाकिफ होंगे। लेकिन अमेरिका में ब्राजील के राष्ट्रपति को रेस्टोरेंट में एंट्री ही नहीं मिली, फिर क्या था, वो भी फुटपाथ पर खड़े होकर पिज्जा खाने लगे। सुनने में ये थोड़ा देखिए अटपटा आपको जरूर लग रहा होगा, लेकिन यही सही है। दरअसल संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवां सत्र अमेरिका में चल रहा है और जिसमें भाग लेने के लिए तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष अमेरिका में पहुंचे हैं और जिसमें से ब्राजील के राष्ट्रपति जायर bolsonaro भी एक हैं। अब इन्हीं उपस्थितियों के बीच एक तस्वीर भी वायरल हो रही है जो सोशल मीडिया पर इस वक्त सुर्खियां बटोर रही है। दरअसल वायरल हो रही तस्वीरों में ब्राजील के राष्ट्रपति जायर bolsonaro को न्यूयॉर्क की सड़कों पर फुटपाथ किनारे पिज्जा खाते हुए देखा जा रहा है और इतना ही नहीं, उनके साथ कुछ और लोग भी खड़े होकर पिज्जा खा रहे हैं। और इसे देखने के बाद देखिए लोगों के मन में तमाम सवाल उठना तो जाहिर है। हर किसी के जहन में बस यही सवाल है कि किसी देश के राष्ट्राध्यक्ष जो संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिस्सा लेने आए हैं, उसके इस तरह सड़क किनारे खड़े होकर पिज्जा खाने के पीछे की क्या बात हो सकती है। तो देखिए, इसके पीछे की बात कुछ और नहीं बल्कि कोरोना वैक्सीन है। आपको बात बताते चलें, अमेरिका के होटल्स रेस्टोरेंट्स में एंट्री पानी है तो आपके पास वैक्सीनेशन प्रूफ होना ज़रूरी है, जो ब्राज़ील के राष्ट्रपति जायर bolsonaro के पास नहीं था। और ऐसे में राष्ट्रपति bolsonaro और उनके साथ के लोगों को रेस्टोरेंट में एंट्री नहीं मिल सकी क्योंकि उनके पास वैक्सीनेशन का प्रूफ ही नहीं था और इस तरह से उन्हें फुटपाथ किनारे खड़े होकर ही अपना पिज्ज़ा खाना पड़ा। बहरहाल, आपके इस तस्वीर पर क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।